दोस्तों khempur repair YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और दोस्तों आज हम बात करेंगे सीलिंग fan के regulator के बारे में। तो दोस्तों आपको मैं दिखा दूं, मेरे पास में यहाँ पर बहुत सारे आप देख सकते हैं regulator हैं अलग-अलग कंपनी के। और दोस्तों अगर आपके पास भी सीलिंग fan का regulator काम नहीं कर रहा है या उसमें कुछ प्रॉब्लम आ गई है तो आज मैं आपको कंप्लीट नॉलेज देने वाला हूं regulator की और आपको कई सारी टिप्स दूंगा जिनकी मदद से आप अपने regulator को आराम से repair कर सकते हैं और उसमें क्या-क्या प्रॉब्लम होती है उसका भी पता कर सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो को आप कंप्लीट जरूर देखें, पूरा देखें, क्योंकि इस वीडियो में आपको सीलिंग fan regulator की पूरी नॉलेज मिलने वाली है कि ये कैसे काम करता है और इसमें क्या-क्या प्रॉब्लम आती है और आप इसको कैसे ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों काफी सारे स्टेप इस वीडियो में मैंने बताए हैं। वीडियो शायद थोड़ी बड़ी हो सकती है लेकिन नॉलेज आपको पूरी मिलेगी। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों regulator चाहे आपके पास कोई सा भी हो, किसी भी कंपनी का हो, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आपके पास किस कंपनी का regulator है या फिर वो सीलिंग fan का है या फिर कूलर का है, ठीक है। Regulator आपके पास कोई सा भी हो, अगर आपके regulator में कुछ प्रॉब्लम आ गई है, वो काम नहीं कर रहा है, तो सबसे पहले आपको यही देखना होगा कि उसमें खराबी क्या है, क्या उसमें प्रॉब्लम आ गई जिसकी वजह से वो काम नहीं कर रहा। इसके लिए आपको regulator को ओपन करना होगा। आप कोई भी एक regulator ले लें, कोई सा भी, जैसे कि आप मान लीजिए ये regulator है तो यहाँ पर ये नॉब है और जब आप इसको ऊपर को उठाएंगे तो ये बिल्कुल अलग हो जाती है, ठीक है। आप इसको ऊपर को उठाकर अलग कर सकते हैं। एक ये नट है तो इस नट को आप क्या करें, खोल लें, ठीक है। कुछ इस तरह से मैं आपको ओपन करके दिखाता हूं। देखिए इस तरह से आप इसको खोल सकते हैं, ठीक है। और मैं भी आपको ये लाइव दिखा रहा हूं दोस्तों, क्योंकि ये काफी आसान है इस तरह के regulator की प्रॉब्लम को ठीक करना, क्योंकि दोस्तों इस तरह की प्रॉब्लम को ठीक करना काफी आसान है। देखिए यहाँ पर मैंने थोड़ा ज्यादा दबा दिया था और ये डेक चून का होता है तो इसलिए ये नट टूट जाता है। ये नट काफी आसानी से आपको मार्केट में मिल जाता है और अगर आपके पास कोई पुराना वॉल्यूम वगैरह है तो आप उसका भी लगा सकते हैं, साइज सेम होता है, ठीक है। आप किसी दूसरे regulator का भी लगा सकते हैं और अगर आपके पास कोई पुराना है तो आप उसका भी लगा सकते हैं। दोस्तों मेरी शॉप है इसलिए मेरे पास आप देख सकते हैं बहुत सारे तरह तरह के नट यहाँ पर रखे हुए होते हैं, लेकिन अगर आपका नट टूट जाता है तो आप दूसरा नट भी लगा सकते हैं मार्केट से लेकर। अब दोस्तों इसके बाद हम बात करते हैं कि अगर आपने नट को ओपन कर लिया तो इस तरह से आप इसका यहाँ पर देख सकते हैं, इसको अलग कर सकते हैं। आपको यहाँ पीछे यहाँ पर लॉक लगा होता है तो आप इस लॉक को भी यहाँ पर अलग कर सकते हैं किसी चिमटी वगैरह की मदद से, ठीक है। इस तरह से इसको आप दोस्तों आसानी से निकाल सकते हैं। और देखिए यहाँ पर ये खाली है और यहाँ पर इसकी पीसीबी जो है वो टूट गई है और इसके रेजिस्टेंस वगैरह जो हैं वो भी यहाँ पर आप देख सकते हैं कि टूट गए हैं। यही प्रॉब्लम है दोस्तों, इसीलिए मैंने इसको यहाँ पर खराब रेगुलेटर में डाल रखा है। ठीक है, आप देख सकते हैं पीसीबी इसकी अलग हो गई है। और दोस्तों अगर आपके रेगुलेटर में पावर नहीं आती है तो आपको सबसे पहले इसकी ये वायरिंग को चेक करना है और यहाँ पर आपको देखना है कि कोई वायरिंग यहाँ पर टूट तो नहीं गई है, तार कोई छुट तो नहीं गया है या कोई कंपोनेंट यहाँ पर जल गया है या फिर जो है वो फट गया है। तो इस चीज को आपको ध्यान रखना है। अब दोस्तों एक चीज मैं आपको यहाँ बताता चलूं, रेगुलेटर में जो सबसे ज्यादा प्रॉब्लम आती है वो दोस्तों आती इस वजह से है कि आप जब भी रेगुलेटर को ऑन ऑफ की जगह अगर आप यूज करते हैं, जो कि हमारे कुछ पुराने रेगुलेटर आते हैं जिसमें ऑन ऑफ का यहाँ पर बीच में दिया हुआ होता है सेम वॉल्यूम की तरह, तो अगर आप ऑन ऑफ की जगह रेगुलेटर को ज्यादा यूज करते हैं तो आपका क्या होता है कि वहां पर वो लॉक जो होता है, जैसा कि पहले ब्लैक एंड व्हाइट टीवी या फिर एफएम रेडियो में होता था, तो वो क्या होता है कि लॉक वहां पर वो खराब हो जाता है, तो आपका रेगुलेटर ऑन ऑफ नहीं होता है। तो इसलिए ऑन ऑफ के लिए आप अलग से एक स्विच जरूर लगाएं। और इसके साथ दोस्तों दूसरी प्रॉब्लम सबसे ज्यादा ये आती है कि रेगुलेटर को आप सीलिंग फैन की जगह कूलर में यूज कर रहे हैं या फिर किसी 100 वाट के बल्ब पर यूज कर रहे हैं या फिर किसी और जगह यूज कर रहे हैं, तब भी रेगुलेटर पर ओवर लोड होने की वजह से जो है वो जल जाता है। तो इस चीज का आपको ध्यान रखना है ताकि आपका रेगुलेटर जो है वो खराब ना हो। अब दोस्तों इसके अलावा दूसरी प्रॉब्लम यह आती है रेगुलेटर में सबसे ज्यादा कि रेगुलेटर जो है वो आपका कभी-कभी क्या करता है कि लाइट को बहुत ज्यादा कम कर देता है या फिर तेज कर देता है। ठीक है दोस्तों, दोस्तों मैं यहाँ आपको एक मिनट रोक कर मैं आपको क्लियर कर दूं कि ये जितने भी रेगुलेटर हैं ये आज मैं आपको चेक करके दिखाऊंगा कि इनमें क्या-क्या प्रॉब्लम है और आपको इसका तरीका भी बताऊंगा, तो इसलिए वीडियो पर आप बने रहें। अब दोस्तों मान लीजिए कि आपका रेगुलेटर जो है वो लाइट को बहुत ज्यादा एकदम से कम कर देता है। मान लीजिए आपका रेगुलेटर जो है वो छह स्टेप का है, पांच स्टेप का है। अब उस पर क्या होता है कि एक दो स्टेप तक तो वो लाइट ऑन करता ही नहीं है और तीन पर वो करता है तो एकदम से फुल कर देता है या फिर पांच पर जाकर एकदम से फुल कर देता है। तो दोस्तों ये प्रॉब्लम जो आती है तो ये आती है दोस्तों इस यहाँ पर पत्ती जो आप देख रहे हैं ये पत्ती सही तरीके से इससे जब टच नहीं होती है यहाँ पर इस तरीके से, तो जो है रेगुलेटर में यही प्रॉब्लम आती है। तो ये पत्ती वगैरह को आप सेट कर सकते हैं रेगुलेटर को ओपन करके। दोस्तों आप जब भी रेगुलेटर को चेक करें तो हमेशा आप ध्यान रखें कि रेगुलेटर को आप डायरेक्ट चेक बिल्कुल भी ना करें। रेगुलेटर को हमेशा आप सीरीज टेस्टिंग बोर्ड से चेक करें और काफी ज्यादा सावधानी के साथ चेक करें ताकि आपको कोई शॉक वगैरह ना लग जाए। मेरे पास एक सीरीज टेस्टिंग बोर्ड है, आप देख सकते हैं मात्र इतना ही बड़ा है ये 100 वाट के बल्ब का, ठीक है। अब दोस्तों मैं यहाँ पर एक एक करके आपको सारे रेगुलेटर चेक करके दिखाऊंगा। अब मैं इसको लगा लेता हूं लाइट में, ठीक है। लाइट में लगाने के बाद आप देख सकते हैं कि हमारा जो बल्ब है वो ग्लो हो गया है और जब हम रेगुलेटर से इसको कम या ज्यादा करते हैं तो आप देख सकते हैं कि ये कम ज्यादा नहीं कर रहा है। इस रेगुलेटर में यही प्रॉब्लम है कि ये एक ही स्टेप पर चल रहा है, बिल्कुल डायरेक्ट है, ना कम कर रहा है लाइट को, आप देख सकते हैं, ना ज्यादा कर रहा है। तो दोस्तों ये प्रॉब्लम जो आती है तो वो रेगुलेटर की शॉर्टेज की वजह से हो सकती है ज्यादातर। और इसके अलावा अगर इसमें कहीं ड्राई सोल्डरिंग हो जाए, शॉर्टेज हो जाए तो ये प्रॉब्लम आ जाती है और वायर भी कभी-कभी ज्वाइंट हो जाती है। तो इस तरह की प्रॉब्लम में दोस्तों आपको रेगुलेटर को खोलकर उसकी शॉर्टेज वगैरह को देखना होगा, ठीक है दोस्तों। कि इसके अलावा यहाँ पर एक रेगुलेटर और है, ये वाला भी हम ले लेते हैं और इसकी वायर थोड़ी छोटी है पर कोई दिक्कत नहीं है, लगा लेंगे आसानी से। तो दोस्तों अगर आपके रेगुलेटर में शॉर्टेज है और वो डायरेक्ट हो गया है, ठीक है, तो आप मुझे बताएं, मैं इस पर एक प्रॉपर वीडियो आपको बना के दूंगा कि आप इसके शॉर्टेज को कैसे निकाल सकते हैं। और अगर हम इस रेगुलेटर को लगाते हैं पावर में तो यहाँ पर दोस्तों देखिए ये रेगुलेटर बिल्कुल हमारा ठीक काम कर रहा है, यहाँ पर ये कोई दिक्कत नहीं है। देखिए पहले स्टेप पर ये देखिए पहले स्टेप पर ये ऑन हो गया, दूसरे पर, तीसरे पर, चार पांच छह सात, ठीक है। अब यहाँ पर ये रुक गया, ये रुकने वाला है, ये पूरा घूमता नहीं है, ठीक है। जैसे कि ये रेगुलेटर ये सेवन स्टेप पर जाकर फिर से वन स्टेप पर आ जाता है, लेकिन ये ऐसा नहीं है, इसके लिए इसको बैक करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये सेवन स्टेप का है लेकिन ये रुक जाता है एक जगह। आप देख सकते हैं ये रेगुलेटर जो है हमारा ठीक है। और दोस्तों आप इस तरह से ही रेगुलेटर को चेक कर सकते हैं। इस रेगुलेटर में तो फिलहाल कोई प्रॉब्लम है नहीं। इसके बाद एक हम रेगुलेटर जो ये रह गया है मॉडलर वाला, इसको भी एक बार चेक करेंगे। और ये रेगुलेटर भी काफी ज्यादा यूज होते हैं क्योंकि ये बहुत ही इसका रेट बिल्कुल ठीक ठाक है, मतलब रेट भी सही है और क्वालिटी भी अच्छी है। तो सबसे ज्यादा मॉडलर वाले मार्केट में आपको यही रेगुलेटर देखने को मिलेंगे। आप इसको यहाँ पर देख सकते हैं, देखिए ये रेगुलेटर आपको सबसे ज्यादा मिलते हैं और इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, ये कई साल खराब नहीं होता है। इसको हमने पावर में लगा दिया और अभी देखते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो यहाँ पर जब मैंने इसको पावर में लगाया तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये ऑन जो है वो बिल्कुल भी किसी स्टेप पर नहीं हो रहा है। तो आपने देखा कि इस रेगुलेटर में क्या प्रॉब्लम है कि ये ऑन बिल्कुल भी नहीं हो रहा है, और इस रेगुलेटर में दोस्तों क्या प्रॉब्लम है कि ये लाइट को कम नहीं कर रहा है, ठीक है। ये वाला रेगुलेटर जो है वो हमारा ठीक है। अब दोस्तों इन दो प्रॉब्लम के अलावा सबसे ज्यादा मेन प्रॉब्लम जो आती है रेगुलेटर में, जो सबसे ज्यादा आती है, जो कि मैंने आपको वीडियो के शुरू में ही बताया है, सबसे ज्यादा जो मेन प्रॉब्लम आती है वो यही आती है हर रेगुलेटर में कि किसी स्टेप पर आपका रेगुलेटर काम नहीं करता, या फिर लाइट एकदम से बढ़ा देता है, या फिर छह नंबर पे या सात नंबर पे काम करता है, हाई कट पे और बाकी लो कट पे काम ही नहीं करता है। तो दोस्तों ये सबसे ज्यादा प्रॉब्लम आती है। इस प्रॉब्लम में मैंने आपको बता ही दिया कि आपको उसकी पत्ती वगैरह को अच्छी तरह से देखना है। यहाँ पर स्पारिंग हो जाती है, कार्बन आ जाता है, ये जल जाती है, तो ये प्रॉब्लम हो सकती है। जैसे कि पावर ना आने की प्रॉब्लम है तो मैंने आपको बताया ऑन ऑफ के स्विच को आपको ध्यान से देखना है। अगर स्विच आपका ऑन ऑफ वाला खराब हो गया तो आप क्या करें, उसको ज्वाइंट कर दें, ठीक है। आप उसके दोनों लेग को ज्वाइंट कर दें और अगर ऑफ वाले कट के अलावा आप उसको चुट देना से जो उसमें आवाज जो आती है वो वाली आवाज आएगी जरूर, लेकिन आपका रेगुलेटर ऑफ करेगा नहीं, लेकिन आपका रेगुलेटर जो है वो ऑन हो जाएगा, ठीक हो जाएगा। ऐसा करने से रेगुलेटर में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो टोटल यही दोस्तों स्टेप थे। अगर आपके रेगुलेटर में इसके अलावा भी कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट में जरूर बताएं, मैं इस पर एक प्रॉपर वीडियो आपको बना कर दूंगा। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा मुझे आप बता सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें और अगर चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटे के निशान को जरूर दबा दें ताकि आने वाले समय में आपको हमारी नॉलेजेबल वीडियो समय-समय पर मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching.